nebula maths के इस वीडियो में हम लोग वर्ग समीकरण यानी द्विघात समीकरण को समझेंगे। जिन समीकरणों में वेरिएबल्स यानी चरों की मैक्सिमम घात दो होती है, ऐसे समीकरण को दो घात का समीकरण यानी द्विघात समीकरण अर्थात वर्ग समीकरण कहते हैं। किसी समीकरण में जो वेरिएबल होते हैं उनकी जो मैक्सिमम घात होती है वही घात समीकरण की घात कही जाती है। जैसे बोर्ड पे दो टाइप के समीकरण दिए गए हैं, दोनों ही समीकरणों में वेरिएबल x के मैक्सिमम घात देखिए पहले में भी दो है और दूसरे समीकरण में भी x की मैक्सिमम घात दो है। तो हम कहेंगे कि पूरे के पूरे समीकरण की घात दो है और दो घात वाले समीकरण को ही हम द्विघात समीकरण या वर्ग समीकरण कहते हैं। इस वीडियो में हम लोग इन दोनों टाइप के वर्ग समीकरण को हल करना समझेंगे। पहले वाले वर्ग समीकरण को हम थोड़ा सा पक्षांतर करके इस रूप में भी लिख सकते हैं। दूसरे समीकरण को अगर हम गौर से देखें तो दो घात वाला पद तो यहाँ है ही, साथ में x की एक घात वाला पद और बिना x वाला पद भी दिया गया है, जबकि पहले समीकरण में एक घात वाला पद नहीं है। यहाँ पर k कोई नंबर है। अब बोर्ड पे बहुत सारे समीकरण दिए गए हैं, इनमें से समझना है कि कौन से समीकरण वर्ग समीकरण हैं और कौन से नहीं हैं। यदि गौर से देखें तो समीकरण नंबर ए और बी पहले टाइप के वर्ग समीकरण हैं, क्योंकि दोनों में ही x की मैक्सिमम घात यहाँ दो दी गई है। इसी तरह समीकरण नंबर सी, डी और ई तीनों में x की मैक्सिमम घात दो है, इसलिए ये तीनों भी वर्ग समीकरण हैं जो दूसरे टाइप के अंतर्गत आएंगे। समीकरण नंबर F को यदि गौर से देखें तो इसमें x की मैक्सिमम घात यहाँ वन है, वन को नहीं लिखते हैं, समझ जाते हैं, इसलिए यह एक वर्ग समीकरण नहीं है। एक घात वाले समीकरण को हम रेखीय समीकरण कहते हैं, यानी ये वाला समीकरण क्या है, रेखीय समीकरण कहलाएगा। समीकरण नंबर जी की घात यहाँ देखिए चार है, इसलिए ये भी वर्ग समीकरण नहीं है, यहाँ मैंने मारा कट का निशान। समीकरण नंबर एच में कहीं भी x की दो घात नहीं दिख रही है, लेकिन थोड़ा सा इसे हम हल करें तो शायद दो घात नजर आने लगे। हम हल करते हैं।
भिन्न का जोड़ है, एलसीएम लेंगे, तिरछा गुणा करेंगे तो ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन बटे एक्स बराबर दो। इस एक्स को इधर गुणा करेंगे तो बनेगा एक्स स्क्वायर प्लस वन बराबर टू एक्स। देखिए इस समीकरण में दो की घात नजर आने लगी, अर्थात ये समीकरण भी वर्ग समीकरण है। इसी तरह समीकरण नंबर आई को भी पक्षांतर वगैरह करके आप देखेंगे कि ये भी एक वर्ग समीकरण नजर आने लगेगा। वर्ग समीकरण को पहचानने के बाद आइए अब हम इन्हें हल करना समझते हैं। पहले टाइप के वर्ग समीकरण यानी एक्स स्क्वायर बराबर के ऐसा दिखने वाले समीकरणों को हल करने की दो विधियां हैं। पहली विधि है वर्गमूल विधि और दूसरी विधि है गुणनखंड विधि। तो आइए बारी बारी से दोनों विधियों को समझते हैं। एक्स स्क्वायर बराबर के टाइप समीकरणों को वर्गमूल विधि से हल करने के लिए हम बराबर के निशान के दोनों पक्षों का हम वर्गमूल निकाल लेते हैं। आप जानते हैं कि समीकरण की पहचान है कि बराबर का निशान होना चाहिए। एक्स स्क्वायर का वर्गमूल एक्स और दूसरे साइड में के का वर्गमूल करड़ी में ऐसे के और यहाँ प्लस और माइनस। आप जानते हैं कि किसी भी संख्या के दो वर्गमूल होते हैं, पॉजिटिव और निगेटिव। जैसे 25 के दो वर्गमूल हैं, प्लस पाँच और माइनस पाँच। तो इस तरह से समीकरण के कुल दो हल प्राप्त होंगे। समीकरण के इन हल को ही बोलते हैं कि समीकरण के मूल हैं। अर्थात इस टाइप के वर्ग समीकरण के दो मूल प्राप्त होंगे, एक पॉजिटिव और दूसरा निगेटिव। उदाहरण के लिए एक सवाल लेते हैं, एक्स स्क्वायर बराबर सोलह। इसे यदि वर्गमूल विधि से हल करना है तो दोनों पक्षों का हम वर्गमूल निकालेंगे। इस साइड में एक्स हो जाएगा और दूसरे साइड में प्लस माइनस अंडर रूट सोलह। अब इस सोलह का हम वर्गमूल निकालेंगे, प्लस माइनस और सोलह का वर्गमूल चार। अर्थात x के दो मान प्राप्त हुए, पहला है प्लस चार और दूसरा है माइनस चार। बड़ा ही आसान है ये। एक दूसरा सवाल भी ले लेते हैं, नाइन एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस बराबर जीरो। सबसे पहले इसे हम एक्स स्क्वायर बराबर के टाइप लिखेंगे, यानी नंबर चला जाएगा बराबर के निशान के दूसरे साइड में और इस साइड में केवल एक्स स्क्वायर रहेगा। तो कर लेते हैं, आप कर सकते हैं आसानी से। एक्स स्क्वायर बराबर ये 25 इधर गया और 9 इसके नीचे चला आया। अगला स्टेप, दोनों पक्षों का वर्गमूल निकालेंगे, इधर हो जाएगा एक्स बराबर प्लस माइनस और वर्गमूल 25 बटे नौ, यानी कि प्लस माइनस पच्चीस का वर्गमूल पाँच, नौ का वर्गमूल तीन। दो उत्तर आए, दोनों को अलग अलग लिख सकते हैं, पाँच बटा तीन और माइनस पाँच बटे तीन। अब यदि इस टाइप के वर्ग समीकरणों को गुणनखंड विधि से हल करना हो तो हम एक सर्वसमिका का इस्तेमाल करते हैं, जिसके बारे में हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं। A square minus B square बराबर होता है पहले कोष्टक में ए प्लस बी और उसमें गुणा कर देते हैं दूसरे कोष्टक में ए माइनस बी से। A square minus B square type व्यंजकों का गुणनखंड करने का वीडियो पहले ही nebula maths पे अपलोड हो चुका है, आप लोग उसे देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दूंगा। आइए गुणनखंड विधि को हम सीधे सीधे सवाल के माध्यम से समझते हैं। सवाल है एक्स स्क्वायर बराबर सोलह। क्या करते हैं कि दूसरे साइड में जीरो बनाते हैं, इसके लिए सोलह को दूसरे साइड में लाएंगे और इधर हम जीरो कर देंगे। ध्यान दीजिएगा, ये विधि तभी काम करेगी जब यहाँ बीच में माइनस का निशान हो, और माइनस के निशान के दोनों तरफ के नंबर को हमें वर्ग के रूप में लिखना है ताकि इस तरह के मानक रूप में आ जाए। यहाँ एक्स स्क्वायर पहले से है, बीच में माइनस का चिन्ह भी है, इस सोलह को हमें लिखना पड़ेगा चार का स्क्वायर बराबर जीरो। दोनों नंबर वर्ग के रूप में आ गए। अब क्या करेंगे कि पहले कोष्टक में दोनों नंबर को इस तरह से जोड़ देते हैं और दूसरे कोष्टक में क्रम से घटा के इधर बराबर जीरो तो लगा ही रहेगा। अब यहाँ दो संख्याओं का गुणा जीरो है, इसका मतलब होता है कि कम से कम एक नंबर इनमें से जीरो होना जरूरी है। यदि x प्लस चार बराबर जीरो होगा तो ये दे देगा x बराबर माइनस चार, और यदि x माइनस चार बराबर जीरो हो तो ये दे देगा x बराबर चार। तो इस तरह से भी देख रहे हैं कि x के दो मान प्राप्त हो रहे हैं, प्लस चार और माइनस चार, जैसा कि वर्गमूल वाली विधि में प्राप्त हुआ था। इस समीकरण में x बराबर चार और माइनस चार रख के देखेंगे तो इस साइड में भी सोलह ही आ जाएगा। वर्गमूल विधि को और क्लियर करने के लिए दो और सवाल बोर्ड पे दिए गए हैं। पहला सवाल है एक्स स्क्वायर माइनस पाँच बराबर जीरो, इसे मानक रूप में लिखने के लिए हमें पाँच को वर्ग के रूप में लिखना पड़ेगा। पाँच को हम लिख सकते हैं करणी में पाँच का वर्ग। आगे के सारे स्टेप्स पहले की भांति दिए गए हैं और उत्तर आया है x बराबर प्लस करणी में पाँच और माइनस करणी में पाँच। इसी तरह अगला सवाल सोलह एक्स स्क्वायर बराबर पच्चीस दिया है, इसे भी मानक रूप में ऐसे यहाँ पे लिखा गया है।
आगे के स्टेप्स आप स्वयं समझेंगे। अंतिम उत्तर आया है x बराबर पाँच बटे चार और माइनस पाँच बटे चार। आइए एक इबारती प्रश्न भी कर लेते हैं जिसमें हमें समीकरण बनाना होगा और फिर उसको हल करना होगा। सवाल दिया है कि एक आयताकार बाग की लंबाई उसकी चौड़ाई की तीन गुनी है। यदि बाग का क्षेत्रफल दो सौ तिरालीस वर्ग मीटर है तो बाग की लंबाई और चौड़ाई कितनी है। ऐसे सवालों को हल करने के लिए हम समीकरण का सहारा लेते हैं। ये आयताकार बाग है, हम मान लेते हैं कि इसकी चौड़ाई x metre है, तो लंबाई चूंकि इसकी तीन गुनी है तो ये हो जाएगी तीन एक्स मीटर। बाग का क्षेत्रफल दिया है दो सौ तिरालीस वर्ग मीटर। क्षेत्रफल आप जानते हैं कि लंबाई और चौड़ाई का गुणा होता है। लंबाई तीन एक्स गुणे चौड़ाई यानी x बराबर दो सौ तिरालीस। गुणा करेंगे, इधर आएगा थ्री एक्स स्क्वायर बराबर दो सौ तिरालीस, यहाँ से एक्स स्क्वायर बराबर दो सौ तिरालीस बटा तीन यानी इक्यासी। तो देखिए यह एक वर्ग समीकरण बनके तैयार हो गया। इसे यदि हम वर्गमूल विधि से हल करें तो आएगा x बराबर प्लस नाइन और माइनस नाइन, इक्यासी का वर्गमूल प्लस माइनस नाइन। और x को हमने माना था बाग की चौड़ाई, अर्थात चौड़ाई आ गई 9 मीटर। बाग की चौड़ाई को हमने 9 मीटर ही लिया है, माइनस नौ को छोड़ दिया गया है क्योंकि चौड़ाई माइनस में नहीं होती है। और लंबाई क्या हो जाएगी, ये चौड़ाई के तीन गुनी है यानी तीन गुणे नौ बराबर सत्ताईस मीटर। आप लंबाई 27 और चौड़ाई 9 का गुणा करके देखेंगे कि बाग का क्षेत्रफल दो सौ तिरालीस वर्ग मीटर आ जाएगा। अब हम दूसरे टाइप के वर्ग समीकरण यानी a x square plus b x plus c बराबर जीरो, इस तरह के समीकरणों को हल करना सीखेंगे। इसे हल करने की भी दो विधियां हैं। पहली विधि है गुणनखंड विधि और दूसरी विधि है श्रीधराचार्य के सूत्र के द्वारा। पहले हम गुणनखंड विधि से समझते हैं। इसके लिए हमने एक सवाल ले लिया है। सवाल की तुलना यदि मानक रूप से करें तो मालूम चलेगा कि यहाँ a बराबर है तीन, a का मतलब एक्स स्क्वायर का गुणांक, b यानी x का गुणांक देखिए यहाँ दस है, b बराबर दस, और c यानी बिना x वाला पद यानी ये है आठ। विधि ये है कि बराबर के निशान के इस साइड में जो व्यंजक दिया गया है उसका हम गुणनखंड कर लेते हैं। A x square plus b x plus c type के व्यंजकों का गुणनखंड करने का भी वीडियो पहले ही अपलोड हो चुका है, उसमें इस विधि को विस्तार से समझाया गया है। उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, आप उस वीडियो को देखेंगे तो पूरा प्रोसेस अच्छे से समझ में आ जाएगा। यहाँ भी मैं समझा देता हूँ। पहला काम ये करते हैं कि एक्स स्क्वायर के गुणांक को पॉजिटिव बना लेते हैं। इस सवाल में एक्स स्क्वायर का गुणांक तीन पहले ही पॉजिटिव है तो अच्छी बात है। अगला काम है ए और सी का आपस में गुणा करते हैं, यानी तीन और आठ का गुणा कर देंगे। तीन गुणे आठ बराबर चौबीस। अब चौबीस के गुणनखंड करते हैं दो दो नंबर के। चौबीस के कितने तरह से गुणनखंड हो सकते हैं दो दो नंबर के? एक तो हो सकता है एक गुणे चौबीस, दूसरा हो सकता है दो गुणे बारह, तीसरा हो सकता है तीन गुणे आठ, चौथा हो सकता है चार गुणे छः, इतने। अब हम देखते हैं कि C के पहले प्लस का निशान है या माइनस का। जैसे यहाँ आठ के पहले प्लस का निशान है, तो इन गुणनखंडों में से ओ वाला गुणनखंड हम छांटते हैं जिनके नंबर का जोड़, यहाँ देखिए प्लस है तो जोड़ देखेंगे क्या आ जाए, ये बीच का नंबर बी यानी कि दस आ जाए। तो इस आधार पे ये लास्ट वाला गुणनखंड छः गुणे चार फिट बैठता है, बाकी ये तीन गुणनखंड हमारे काम के नहीं है। कहने का मतलब है कि चार और छः का जोड़ दस आएगा, ये बीच वाला नंबर। यदि सवाल में यहाँ c अर्थात आठ के पहले माइनस का निशान होता तो ओ वाला गुणनखंड खोजते जिनके नंबर को घटाने पे बीच वाला नंबर ये दस आता, तब कौन सा गुणनखंड काम का होता? ये वाला दो गुणे बारह, बारह में से दो घटाते तो दस आता। बस इतना ही यहाँ पे समझना है। अगला स्टेप ये होता है कि इस दस को हम दो भागों में तोड़ेंगे, छः प्लस चार के रूप में। देखिए कैसे, थ्री एक्स स्क्वायर प्लस दस को छः प्लस चार x plus आठ बराबर जीरो। इस ब्रैकेट को खोल देंगे, three x square plus six x plus four x plus आठ बराबर जीरो। अब देखिए यहाँ चार पद आ चुके हैं, इनमें से दो दो का हम जोड़ा बना लेते हैं। पहले जोड़े में से जितना कॉमन आने को होता है वो ले लेते हैं। यहाँ से कॉमन आएगा थ्री एक्स। इस पूरे प्रोसेस को गुणनखंड वाले वीडियो में समझाया गया है, उसे आप देखेंगे तो पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। यहाँ बच जाएगा टू, बीच में ये वाला प्लस का निशान, उसके बाद इस जोड़े में से जितना कॉमन आ सकता है ले लेंगे। यहाँ कॉमन चार दिख रहा है, कॉमन लेंगे तो आएगा ब्रैकेट में x plus two और इस साइड में बराबर का निशान। प्रोसेस सही जा रहा है कि नहीं, इसका पहचान ये है कि ये ब्रैकेट में जो कुछ आया है दोनों जगह सेम चीज आनी चाहिए, क्योंकि अगले स्टेप में इस ब्रैकेट को ही कॉमन ले लेना है। पूरे ब्रैकेट को कॉमन लेंगे x plus two, तो यहाँ पे बच जाएगा थ्री एक्स, ये बीच में प्लस का चिन्ह और प्लस चार बराबर जीरो। अब जैसा कि पहले हम समझ चुके हैं, दो संख्याओं का गुणा जीरो के बराबर है, तो उनमें से कम से कम किसी एक को जीरो होना पड़ेगा। यदि x plus two बराबर जीरो हो तो ये दे देगा x बराबर माइनस टू, और यदि दूसरा वाला ब्रैकेट यानी three x plus four zero है तो यहाँ से x की वैल्यू आएगी माइनस चार बटा तीन। तो देख रहे हैं कि x के दो मान माइनस टू और माइनस चार बटा तीन प्राप्त हुए। तो ये प्रोसेस था दूसरे टाइप के वर्ग समीकरण को गुणनखंड विधि से हल करने का। अच्छा, कभी-कभी ऐसा सवाल भी आ जाता है कि दिखाइए कि x बराबर माइनस टू इस समीकरण का एक हल है। X बराबर माइनस टू इस समीकरण का हल है, इसका मतलब ये है कि इस समीकरण में जहाँ जहाँ x है वहाँ माइनस टू रख दिया जाए तो इस साइड में भी जीरो हो जाना चाहिए। तो चलिए चेक करते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में x बराबर माइनस टू रखेंगे, तीन गुणे एक्स स्क्वायर यानी माइनस टू का स्क्वायर प्लस दस गुणे माइनस टू प्लस आठ। ब्रैकेट इसलिए लगाना पड़ रहा है ताकि माइनस चिन्ह स्पष्ट दिखता रहे। बराबर तीन माइनस टू का वर्ग चार प्लस दस में माइनस टू का गुणा करेंगे तो आएगा माइनस बीस और प्लस आठ, चार तिहाई बारह, आठ बीस में से बीस घटेगा बराबर जीरो। देखिए ये राइट हैंड साइड के बराबर आ गया।
अर्थात x बराबर माइनस टू दिए गए समीकरण का एक हल है। वर्ग समीकरण पर ही एक इबारती सवाल दिया गया है। दो संख्याओं का योग आठ है और उनके वर्गों का योग चौंतीस है, तो संख्याएं ज्ञात करनी है। तो सबसे पहले हमें समीकरण बनाना होगा। मान लेते हैं कि पहली संख्या x है तो दूसरी संख्या जाहिर है कि आठ माइनस एक्स होगी, क्योंकि दोनों का योग आठ है। अब इन दोनों संख्याओं के वर्गों का योग यानी x का वर्ग और दूसरी संख्या आठ माइनस एक्स के वर्ग का योग यहाँ चौंतीस के बराबर है। ब्रैकेट को खोलेंगे, a minus B के होल स्क्वायर का फार्मूला लगाएंगे, चौंसठ का वर्ग प्लस x का वर्ग माइनस आठ दूनी सोलह यक्स बराबर ये चौंतीस। यहाँ एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर मिलके बन जाएंगे टू एक्स स्क्वायर माइनस ये सोलह एक्स, और इधर से चौंतीस दूसरे साइड में आएगा, चौंसठ से घटेगा तो बच जाएगा प्लस तीस बराबर जीरो। चाहे तो दो कॉमन ले सकते हैं, कॉमन लेने के बाद बचेगा एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस पंद्रह, और जो दो कॉमन लिए थे जीरो में भाग देंगे, फाइनल आ जाएगा जीरो। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि हमारे पास a x square plus b x plus c बराबर जीरो टाइप का एक वर्ग समीकरण प्राप्त हो गया। अब इस समीकरण को हमें हल करना है। क्या करना होगा इसके लिए कि इस पंद्रह का हमें गुणनखंड करना होगा। एक गुणनखंड हो सकता है एक गुणे पंद्रह और दूसरा गुणनखंड हो सकता है तीन गुणे पाँच, और कोई गुणनखंड इसका नहीं होगा। दोनों गुणनखंडों में से हमारे काम का गुणनखंड वो होगा जिनके नंबर का जोड़, चूंकि यहाँ प्लस का निशान है, इस आठ के बराबर हो। तो स्पष्ट है कि ये वाला गुणनखंड हमारे काम का है, क्योंकि तीन और पाँच का योग आठ के बराबर होगा। तो ऐसे समीकरण को हल करना हम लोग सीख चुके हैं। आठ को लिखेंगे तीन प्लस पाँच, आप चाहें तो पाँच प्लस तीन भी लिख सकते हैं, कोई अंतर नहीं पड़ेगा। एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस पाँच एक्स प्लस पंद्रह बराबर जीरो, और यहाँ से दो दो का जोड़ा बनाएंगे, एक्स कॉमन आएगा, यहाँ से आएगा एक्स माइनस थ्री माइनस यहाँ पे पाँच कॉमन आएगा, एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो। अगला स्टेप ये होता है कि पूरे ब्रैकेट को कॉमन लेते हैं, यहाँ पे ले लेते हैं। देखिए एक्स माइनस थ्री यहाँ बचेगा एक्स माइनस पाँच बराबर जीरो, ये स्टेप दे देगा एक्स बराबर तीन और एक्स बराबर पाँच। अब यहाँ से यदि हम एक्स बराबर तीन लेते हैं तो दूसरा नंबर हो जाएगा पाँच। आठ में से तीन घटाएंगे पाँच आ जाएगा। और यदि x बराबर पाँच लेते हैं तो दूसरा नंबर आ जाएगा तीन। यानी कि हमारी अभीष्ट संख्याएं आई तीन और पाँच, इनका जोड़ आठ है और वर्ग करें तो तीन का वर्ग नौ होगा और पाँच का वर्ग पच्चीस होगा, इनका जोड़ हो जाएगा चौंतीस। देखिए यहाँ पे दिया गया है। दूसरे टाइप के वर्ग समीकरण यानी a x square plus b x plus c बराबर जीरो को हल करने की एक और विधि है जिसमें हम श्रीधराचार्य के सूत्र का इस्तेमाल करते हैं। उस सूत्र को हम अगले वीडियो में समझेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।